नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों, अगर आप लर्निंग करना चाहते हैं और फ्यूचर एंड ऑप्शन का बेस्ट प्राइस एक्शन देखना चाहते हैं, बिल्कुल देखिएगा चार्ट के साथ, और प्रॉफिट बनाना चाहते हैं तो आप हमारे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर सकते हैं। और नेक्स्ट वीक काफी ज्यादा बिजी रहने वाला है, तो भी आप देखिएगा डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि रात को भी यहाँ पे सारी अपडेट्स आपको मिलती हैं। तो दोस्तों बात को शुरू करेंगे। सबसे पहले देखिएगा कि जो पर्टिकुलर इस समय मार्केट को स्ट्रेंथ दे रहा है वो है निफ्टी बैंक, और निफ्टी बैंक से सीधा कोरिलेट करने वाली अपडेट है, सीधा, क्योंकि आपको पता है कि आरबीआई कुछ भी बोलता है वो बैंकों से रिलेटेड होता है, पूरे के पूरे बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड होता है, और ये पर्टिकुलर अपडेट नेक्स्ट वीक आपको देखने को मिलेगा। तो इसलिए आपको पहले से पता होना चाहिए, डेट पता होनी चाहिए और क्या एक्सपेक्टेशन है ये भी आप पता करते हुए चलेंगे तो it would be better for you for making the position in the market. आप मार्केट में कैसी पोजीशन बना रहे हैं, it depends on how well you are informed, कितना ज्यादा आपको इंफॉर्मेशन पहले से है। तो आप देख सकते हैं, आर्टिकल आप पढ़ सकते हैं जी बिजनेस पे जाके, और आप पूरी तरीके से चेकआउट कर सकते हैं कि आरबीआई की जो इस साल की लास्ट मीटिंग है उसकी डेट आ चुकी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, आ, अभी तो एक ऐसी भी मीटिंग हुई थी जो शेड्यूल्ड नहीं थी, वो शेड्यूल्ड कराई गई थी और पहली बार ऐसा हुआ था, और वहां पे बहुत सारे डिस्कशन ये किए गए थे कि क्यों आरबीआई फेल रहा, क्यों आरबीआई देखिएगा पर्टिकुलर चीजों को फोरकास्ट नहीं कर पाया। तो उसको भी देखते हुए, अब जो आगे की मीटिंग्स होंगी उसको देखते हुए होंगी कि हमारे पास डेटा इस तरीके का होना चाहिए कि हम फोरकास्टिंग सही से करें, ऐसा ना हो कि हम फोरकास्ट कुछ भी कर रहे हैं और लगातार वो चीज अचीव नहीं हो रही। तो आप देखेंगे यहाँ पे पूरी तरीके से आप देख सकते हैं कि लास्ट मॉनेटरी पॉलिसी का जो रिव्यू आया था वो केवल डिस्कशन के लिए था, और वो डिस्कशंस जो हुए हैं, जो आफ्टर देखिएगा फेलियर ऑफ देखिएगा फोरकास्टिंग ऑफ आरबीआई, तो उसका भी आउटकम मिक्सर में देख-, अ, मिक्सिंग में आपको देखने को मिलेगा कि the Reserve Bank of India will submit report to the government on its failure to keep the retail inflation rate below 6% for 3 consecutive quarter, यानी कि 3 लगातार क्वार्टर्स में क्यों हम लोग देखिएगा फेल रहे टॉलरेंस लेवल के नीचे आने में। टॉलरेंस लेवल से नीचे क्यों नहीं आ रहा है इन्फ्लेशन, तो इस पे देखिएगा डिस्कशन हुआ था, लेकिन इसका एज सच कोई आउटकम नहीं आया था क्योंकि ये शेड्यूल्ड की हुई मीटिंग थी। ये पूरे पर्टिकुलर ईयर में नॉर्मल मीटिंग नहीं थी, इसको शेड्यूल किया गया था। अब इसका आउटकम और प्लस जो मीटिंग होने वाली है, जो अपने शेड्यूल टाइम पे होने वाली है, उसका आउटकम आपको साथ में देखने को मिलेगा। ये चीज आपको याद रखनी है। तो आप देखेंगे पूरी तरीके से अब हम लोग को और भी कॉशियस रहना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो तीन बड़ी इकॉनमी इस समय डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियो में, एक चाइना डिफरेंट सिनेरियो में है, कोविड से परेशान है, एक पर्टिकुलर देखिएगा आपका अमेरिका, वो डिफरेंट सिनेरियो में देखिएगा वहां की डिमांड को लेकर परेशान है, और फिर अगर आप देखेंगे तो यूके और रशिया ये अपनी परेशानी को लेकर देखिएगा काफी ज्यादा उसमें है। तो this is happening for the first time और ये सब पहली बार हुआ था और आपको पता है बहुत सारे चेंजेस किए गए थे, लेकिन अब ये जो मीटिंग हो गई है इसके मिनट्स भी आ चुके हैं, सब कुछ आ चुके हैं। अब हमें फोकस करना है नेक्स्ट क्या। तो नेक्स्ट पहले तो मैं आपको डेट बता देता हूं, क्योंकि आपको पता है सीधा इंपैक्ट पड़ता है जब आरबीआई क्या करता है, अपनी पॉलिसी का आउटकम देता है। तो आपको पता होना चाहिए, ये देखिएगा इसका डिस्कशन अभी शुरू हो जाएगा दिसंबर 5 से 7 आपको देखिएगा डिस्कशन देखने को मिलेगा और आउटकम देखने को मिलेगा। इसमें बेस्ट पार्ट क्या है जो आपको याद रखना है, तो आप यहां पे चेकआउट करेंगे अच्छी तरीके से कि डेप्यूटी गवर्नर साहब ने क्या कहा है। इनकी बात को बहुत ही ज्यादा फोकस करिएगा। मिंट पे जाके आप आर्टिकल पढ़ सकते हैं। इन्होंने कहा है कि देखिएगा यहां पे जो भी डिस्कशन होगा, एक पर्टिकुलर देखिएगा डिस्कशन वही होगा कि फ्यूचर में इन्फ्लेशन कैसा रहेगा, ये नहीं रहेगा कि आज हमने क्या अचीव कर लिया, क्योंकि आज जो हो गया वो हो गया। अब हमें फोकस करना होगा कि फ्यूचर में इन्फ्लेशन को किस पर्टिकुलर लेवल पे रखा जाएगा, कोशिश क्या की जा रही है, उसका डिस्कशन होगा। तो हम लोग ज्यादा देखेगा ऑन the ground work कर रहे होंगे। The RBI deputy governor said forecast can be made into the future, but they are based on the backward looking information from 1 to 3 months ago. तो आप समझ सकते हैं पूरी तरीके से एस्टिमेशन, फोरकास्ट, डेटा पे वर्क हो रहा है, क्योंकि आपको पता है कि अब अगर लगातार डेटा आपके एस्टिमेशन, आपके फोरकास्ट से कम ज्यादा आता रहा तो फिर से बहुत बड़े जवाब देने होंगे, ना केवल गवर्नमेंट को बल्कि आरबीआई को भी। तो आप देख सकते हैं पूरी तरीके से डेप्यूटी गवर्नर साहब ने ये क्लैरिफाई किया है, monetary policy can only hope to future inflation, not today inflation. Speaking at 9th SBI banking economic conclave in Mumbai. तो आप समझ सकते हैं पूरी तरीके से डिस्कशन में एक ही चीज की देखेगा देखिएगा बात हो रही है कि इन्फ्लेशन को कैसे कम करा जाए और मॉनेटरी पॉलिसी बनाना एक और भी ज्यादा बड़ा चैलेंजिंग टास्क हो गया है जिसका रिव्यू जो है वो शुरू होगा, क्योंकि हमें डेटा पे वर्क करना है अब ज़्यादा ज़्यादा डेटा पे वर्क करना ताकि हम बिल्कुल फोरकास्ट और एक्चुअल सिचुएशन को जज कर सकें। और आगे चल के देखिएगा जो शेड्यूल है इसका डिस्कशन अगले हफ्ते यानी कि जो कल से हफ्ता शुरू हो रहा है इस पे देखिएगा कंसल्टेशन डेलिब्रेशन सब शुरू हो जाएगा। और कहीं ना कहीं आपको पता है पोल्स आना शुरू हो जाते हैं कि कितना कर सकता है कितना नहीं कर सकता है, कितने रेट हाइक हो सकते हैं कितने रेट हाइक नहीं हो सकते हैं। तो वो इकोनॉमिक्स का जब पोल आता है तो उस पर सीधा रिएक्शन आता है, आपको पता है यहाँ पे सीधा इन्फ्लेशन पे इंपैक्ट देखने को मिलता है और सीधा पड़ता है देखिएगा आपको बैंक निफ्टी पे, जो कि अपने ऑल टाइम हाई पे खड़ा हुआ है। तो जिस तरीके का पोल आएगा, जिस तरीके का एस्टिमेशन आएगा, हो सकता है 35 बेसिस का करा जाए, हो सकता है 25 बेसिस का करा जाए, अकॉर्डिंग टू the पोल आपको कल से पता चलने लगेगा और उसके बेसिस पे ही निफ्टी बैंक मूव करेगा। मैं कहूंगा कॉशियस रहिए, क्योंकि आपको पता है कि Nifty bank all time high पे है, महंगा है, तो एक प्रॉफिट बुकिंग आना कोई भी बड़ी बात नहीं होगी। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.